और दोस्तों कैसे हो बताओ, और ये भी बताओ तुम लोगों की जिंदगी कैसी चल रही है। देखो भाई, एक बंदा बहुत ही सफर कर रहा है इस प्रॉब्लम से, तो उस प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में, तो बात करेंगे। लेकिन तुम बंदा हो या बंदी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, दोनों देख सकते हैं इस वीडियो को। इस, ये वीडियो सबके लिए है भाई, ठीक है। तो कुल मिला के मैं प्रॉब्लम को समराइज करके तुम लोगों को बताता हूँ। प्रॉब्लम ये है कि भाई बंदा कह रहा है मैं बहुत ही introvert हूँ, मैं सोशल एंग्जाइटी होती है मुझे, मैं ज़्यादा किसी लोगों के सामने मैं बात नहीं कर पाता, या बहुत मेरे से छोटे जो एक्सट्रोवर्ट होते हैं उनके सामने भी मैं बात करने में मेरी फट जाती है, ठीक है। कुल मिला के मेरा बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी होता है, मतलब अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम चल रहा है भाई कि भाई मैं बात नहीं कर पा रहा हूँ, सोशल इंटरेक्शंस मेरी मेरे से नहीं हो रहा है भाई। तो कुल मिला के इसका सोल्यूशन आज चाहिए उसको, ठीक है। तो हम देने की कोशिश करेंगे उसको। तो इसमें आगे जाने से पहले हमें ये जानना तो ज़रूरी है कि introvert का मतलब क्या होता है, डेफिनेशन फर्स्ट, क्योंकि कहीं ना कहीं तुम गलती कर रहे हो भाई। क्या गलती कर रहे हो तुम? ये गलती कर रहे हो, तुम तुम्हें introvert का मतलब ही नहीं पता। introvert का डेफिनेशन तुम्हें जानना चाहिए पहले। introvert का मतलब कुछ अलग होता है। तुम जिसकी बात कर रहे हो ना, वो शाइनेस कहते हैं उसको। शाइनेस का मतलब क्या होगा? शाइनेस मतलब तुम नर्वस हो, तुम टिमिड हो, तुम्हें सोशल एंग्जाइटी होती है, तुम्हें बात करने में फट जाती है, तुम ये सोच रहे हो कि सामने वाले इंसान का अप्रूवल चाहिए, सामने वाला इंसान को अगर पसंद नहीं आता है तो मैं गांडू हूँ, मैं बेवकूफ़ हूँ, सभी सब कुछ मैं ही हूँ, मैं चूतिया हूँ, मैं सब कुछ हूँ। लेकिन सामने वाला इंसान तो परफेक्ट है ना। इस हिसाब से जब तुम जाते हो, इस थॉट से जब तुम जाते हो, तुम्हें सोशल एंग्जाइटी होती है मस्ट, और उसको हम शाइनेस कहते हैं। लेकिन इंट्रोवर्जन का मतलब अलग हो गया। introvert उसको कहते हैं जो introvert, जो इंसान हर वक्त बात करता है, इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन वो ये जानता है एटलीस्ट कि कहाँ पे बात करना चाहिए और कहाँ पे नहीं, कहाँ पे मुंह खोलना चाहिए, कहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि इसका मतलब ये नहीं कि हर जगह तुम्हें मुंह खोलना है, ठीक है। तुम्हारे बात का एक मतलब होना चाहिए, वैल्यू होना चाहिए, लेकिन बात ऐसा नहीं कि कुछ भी बात करने लग जाओ, हर वक्त ट्वेंटी फोर आवर्स तुम्हें बात करना ही है, इसका कोई मतलब नहीं है। वो उसको पता है जो जिसको तुम introvert कह रहे हो। और introvert कोई बेवकूफ़ नहीं होता ऑलवेज। introvert का मतलब उसको ये भी पता है कि भाई मैं बात करने में मेरे को कोई सोशल एंग्जाइटी नहीं है, वो बात नहीं कर सकता ऐसी कोई बात नहीं है, वो बात तुमसे भी बेहतर कर सकता है शायद, लेकिन उसको बात करना नहीं है हर जगह। उसको वैसी जगह पे बात करना है, वैसे सिचुएशन पे बात करना है जहां पे उसे लगता है कि जरूरत है। हाँ, कभी भी ये सोचने की गलती मत करना कि introvert का मतलब उसको फट जाती है बात करने में, उसको यहाँ से पसीने आने लग जाते हैं, उसको बात करना नहीं आता, वो ट्वेंटी फोर आवर्स चुपचाप ही रहता है, जिस भी जगह जगह पे रहता है ऐसे कांपता है बैठ के। इसको introvert नहीं कहते भाई, यू आर टोटली रॉन्ग भाई। अब भाई अगर तुम introvert हो तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, ये तुम गलत समझ रहे हो। introvert होना कोई प्रॉब्लमेटिक चीज नहीं है, ये बहुत अच्छा पर्सनैलिटी टाइप है भाई। ऑन द कॉन्ट्रेरी, ये ऐसा पर्सनैलिटी टाइप होना ये बहुत बेहतरीन चीज है कि भाई जब तुम जानते हो कब बात करना है, कैसा बात करना है, जब भी मैं बात करूंगा उसका एक वैल्यू होना चाहिए, उसका एक वैल्यू होगा, और मैं ढंग, मेरा बात करने का तरीका ढंग का होना चाहिए बस।
मेरे communicationskills बहुत अच्छे हैं, मैं जानता हूँ किससे कैसे बात करना चाहिए। इतना अगर है तो भाई ये कोई प्रॉब्लम ही नहीं है भाई, बहुत अच्छी चीज़ है भाई। लेकिन तुम्हारा प्रॉब्लम ये नहीं है, तुम्हारा प्रॉब्लम है तुम शाई हो, शायद तुम शाइनेस की बात कर रहे हो, लेकिन शाइनेस कहाँ से आता है, चलो इसका रूट कॉज ढूंढते हैं और इसको सॉल्व करते हैं पहले। अब तुम्हारा ये शाइनेस इस लॉन्गिंग से आ रहा है कि भाई मेरे को लोगों का अप्रूवल चाहिए, मेरे को लोगों का चाहिए कि लोग मुझे वैल्यू दे, मेरे को रिस्पेक्ट दे, मेरे को सीरियसली ले भाई, मेरे को अटेंशन चाहिए लोगों का। जब भी मैं किसी के साथ बात करूंगा तो वो ताली बजाएगा भाई, ऑलवेज ताली ही बजाना है उसको, नहीं तो भाई मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं पागल हूँ, मैं फालतू हूँ भाई। ये तुमने सोच के रखा है भाई। ये जब तक तुम सोचोगे ना, तुम तुम्हारे साथ बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा प्रॉब्लम से तुम जाओगे भाई, बहुत सफर करोगे, सोशल भी किसी भी साथ भी तुम बात नहीं कर पाओगे भाई। ऐसे सोचोगे ना तो किसी के साथ बात कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। कोई भी इंसान के साथ तुम बात करोगे उसमें फिफ्टी फिफ्टी चांस होता है क्या उसको पसंद आएगा, तुम्हें उसको पसंद नहीं आएगा भाई। लेकिन इसको लेके तुम्हें सर पे नहीं चढ़ाना है भाई इस चीज को। लोगों का अप्रूवल कोई इंपॉर्टेंट नहीं है भाई, लोगों का अप्रूवल से तुम्हारा घर नहीं चलेगा, लोगों का अप्रूवल से तुम भी नहीं चलोगे भाई, लोगों के अप्रूवल से तुम्हारा कोई फायदा भी नहीं होने वाला, तुम ग्रो भी नहीं करोगे उससे। तो भाई लोगों को अप्रूवल को इतना इंपॉर्टेंट नहीं बनाओ। किसी भी इंसान के साथ तुम बात कर रहे हो भाई, अल्टीमेटली ये सोचना at the end of the day वो भी एक इंसान है, तुम भी एक इंसान हो। दिन में दस, दस बार में से वो भी दो बार गलती करता ही है भाई मिनिमम, उससे ज्यादा भी कर सकता है। तो वो भी एक फ्लॉड ह्यूमन बीइंग है, मैं भी एक फ्लॉड ह्यूमन बीइंग हूँ, उससे बात करने में मेरा फटना नहीं चाहिए भाई। ये तो भाई तुम्हें कन्विंस करना होगा अपने आप को, ये तो ऐसे ही तुम्हें माइंड को कंडीशन करना होगा। तुम्हारे दिमाग के अंदर हर वक्त ये थॉट होना चाहिए कि भाई मैं शेर हूं भाई, मैं किसी के सामने बैठा हूं भाई, वो कौन है मेरे को नहीं पता भाई, मैं शेर हूं, मेरे को पता है मैं क्या बात कर रहा हूं, मेरे बात करने का एक तरीका है, एक तमीज है, मेरे अंदर नॉलेज है भाई। मैं किसी के साथ भी कैसा भी बात करूं भाई, उसको पसंद नहीं आया तो वो, वो उसका प्रॉब्लम है भाई, मेरा प्रॉब्लम नहीं है भाई। मैं ऐसा हूं, मैं ऐसे बात करता हूं, मैं तुम्हारे साथ ढंग से बात करूंगा, मैं सही सही बात करूंगा, मैं सोच समझ के बात करूंगा, लेकिन मेरे सामने वो कोई नहीं है भाई, उसका अप्रूवल नहीं चाहिए मेरे को। मेरे को अपने अंदर वैल्यूएबल समझने के लिए भाई क्यों चाहिए भाई उसका अप्रूवल? तुम अपने अंदर ही इसको कन्विंस कर सकते हो अपने आप को, नहीं कर सकते हो क्या? हर एक इंसान तुम्हारे बात को नहीं भी पसंद कर सकता है, तुम्हारे बात करने का तरीका भी नहीं पसंद आ सकता है उनको, लेकिन इसका मतलब ये नहीं सभी को मैंने खुश करना है भाई। तुम सभी को खुश नहीं कर सकते भाई, ये प्रैक्टिकल चीज है भाई। सभी को तुम खुश करने जाओगे तो भाई उल्टा वापस दुखी हो गया होगे। और भाई मैंने ये चीज भी नोटिस किया, जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं ना, जितने भी वैल्यूएबल लोग हैं सोसाइटी में, जितने भी इंटेलिजेंट लोग हैं या बहुत ऊपर बैठे हैं, पोजीशन बहुत ही हाई है उनका, मैंने एक चीज नोटिस किया है, उनमें से बहुत लोग होते हैं ना, उनमें एक चीज कॉमन होता है भाई, वो introvert होते हैं। उनका पर्सनैलिटी introvert personality होता है। तो क्या सोचते हो उनके, इसका मतलब उनको कोई रिस्पेक्ट नहीं देता, कोई वैल्यू नहीं देता क्या, कोई मतलब अटेंशन नहीं देता भाई? पागलों की तरह भागते हैं लोग उनके पीछे, उनसे बात करने में लोगों की फट जाती है भाई।
वो introvert है, लेकिन उनसे बात करने में कितने लोगों की फटती है भाई, जरा देख लो। ये है रियलिटी भाई, इसको फैक्ट की तरह देखो। अच्छा ठीक है, जाने दो भाई, सभी बातों को तुम छोड़ दो, भूल जाओ। चलो बात करते हैं। अगर तुम्हारे अंदर इतना ही चुल है ना कि भाई मेरे को रिस्पेक्ट ही चाहिए, मेरे को वैल्यू ही चाहिए, मेरे को यही चाहिए कि भाई लोग मेरे को सीरियसली ले, ठीक है भाई मैं समझता हूँ, लेकिन इसका फंडा मैं तुम्हें बताता हूँ, इसके पीछे एक फैक्ट होना चाहिए भाई। तुम्हें सब कुछ मिल जाएगा, चाहे तुम पूरा दिन बात ना करो, तुम गूंगा बहरा बन जाओ, तुम पागल बन जाओ, लेकिन तुम्हें लोग फिर भी वैल्यू देंगे, फिर भी सब कुछ देंगे जो तुम्हें चाहिए। पता है वो चीज़ क्या है? पैसा। तुम्हें अमीर बनना पड़ेगा, तुम्हें वेल्दी इंसान बनना पड़ेगा। क्या सोचते हो भाई? मैं तेरे को एक एग्जाम्पल देता हूँ भाई। शायद तू फर्ज कर, तू मर्सिडीज खरीदने गया है, तू बहुत अमीर है, ठीक है, तू मर्सिडीज खरीदने गया, तू शोरूम पे गया, तू उनके स्टाफ से तो तेरी मुलाकात हुई, तू कह रहा है कि भाई मेरे को एक मर्सिडीज चाहिए भाई, खरीदना है मेरे को, लेकिन भाई मैं introvert हूँ, मैं बहुत ज़्यादा introvert हूँ, मैं बात ज़्यादा नहीं कर सकता, मेरे को बात करने में शर्म आती है। तेरे को क्या लगता है वो उनका रिस्पॉन्स क्या होगा? सर आइए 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 भाई, खरीद के जाइए भाई, कुछ नहीं, झांट पर फर्क नहीं पड़ता हमको, आपका क्या है भाई, कोई introvert हो पागल हो, आप हमारे कस्टमर हो, आप हमारे भगवान हो, तेरे को दो चार ड्रिंक भी पिला देंगे, तेरे को कहेंगे भाई इस कॉम्फी सोप में, सोफा में आप बैठिए सर, आप इस सोफा में बैठिए, सर सर करके बात करेंगे तेरे साथ, पूरी दुनिया पागल हो जाएगी तेरे पीछे। जा आसपास जितने भी लोगों को देख रहा है ना, तेरे घर पे आके तेरे को पूछेंगे तू कैसा है। भाई एक पुरानी कहावत है भाई हिंदी में, जब तक तेरे जेब में पैसा है लोग पूछते हैं कैसा है। ये रियलिटी है भाई, इसको तुम्हें एक्सेप्ट करना ही होगा। कर सकते हो ये, सब कुछ मिल जाएगा, हाथ खोल के सब कुछ मिल जाएगा तुम्हारे दुनिया में तुम्हें, अगर ये चाहते हो भाई। अगर नहीं चाहते हो, अगर दूसरी तरफ से मैनेज कर सकते हो तो भाई मैनेज करो, लेकिन अमीर बनने से पहले भाई ये प्रॉब्लम्स तुम्हें तब तक सहने होंगे। अगर उससे चाहते हो उससे पहले ये सब प्रॉब्लम्स तुम सॉल्व करना चाहो तो मैं मैं यही कहूँगा इस चीज़ को एक्सेप्ट करो कि भाई सामने वाले इंसान का मेरा कोई ज़रूरत नहीं है अप्रूवल का। सामने वाले इंसान के साथ बात करूँ या ना करूँ मेरे को फर्क नहीं पड़ेगा, उसको क्या लगा उस, वो उसका प्रॉब्लम है भाई। मेरा प्रॉब्लम ये है कि भाई मेरे को अच्छे से बात, मैं ढंग से बात कर रहा हूँ ना, मेरा नॉलेज होना चाहिए। इसीलिए कहता हूँ भाई अपने communicationskills पे थोड़ा सा काम करो ताकि तुम कम्युनिकेट कर पाओ एटलीस्ट, और नॉलेज भी थोड़ा सा बढ़ाओ ताकि जिंदगी का या दुनिया के बारे में एक डाइवर्स नॉलेज हो तुम्हारे अंदर। ये होना चाहिए भाई, अदरवाइज ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। तुम कब बात करते हो, तुम्हें जब लगता है तुम तभी बात करो, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई। ये introvert ये बहुत अच्छा पर्सनालिटी है, मैं तो यही कहता हूँ भाई, जो लोग introvert होते हैं वो बहुत ही अच्छे होते हैं। तुम कह लो ना, एक एक्सट्रोवर्ट के साथ तुम कैसे टाइम बिताओगे भाई? मान लो तेरे को तेरे को एक रूम में मैं लॉक कर देता हूँ एक एक्सट्रोवर्ट के साथ, तू दो मिनट टिक नहीं पाएगा उसके साथ। तू कहेगा भाई क्या बकवास इंसान, पागल के साथ मेरे को अंदर धकेल दिया भाई, ये कहेगा भाई। लोगों का ये रिस्पॉन्स होता है, जो बात बात पे ही चिल्लाते हैं ना, देखो बात बात पे ही जोर से अपना वॉइस रेज करते हैं भाई, वो पागल पागल लगते हैं बाहर से, पता बेवकूफ लगते हैं वो।
वो बनना है वो नहीं बनना है वो। introvert बनो, असली introvert बनो, बहुत अच्छी बात है। आह, मजा आ गया भाई। तुम लोगों का I think बहुत अच्छे से मैं समझा पाया इस चीज़ के बारे में। सोचना, ठीक है, ध्यान से सोचो इस चीज़ के बारे में। ये कोई प्रॉब्लम है नहीं, ये तुम प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हो अपने अंदर। और भाई ऐसे ही कोई भी और भी प्रॉब्लम्स हो भाई तुम लोगों का, भाई मैं हूँ यहाँ पे भाई, चैनल को खोल के बैठा हूँ मैं तुम लोगों के लिए भाई। प्रॉब्लम्स अपना भेजो, क्वेरीज भेजो, कोई भी क्वेश्चन हो उनको भेजो मेरे को, Instagram पे भेजो, यूट्यूब पे comments में लिखो भाई, मैं उनको देखूंगा। और मेरे को अगर अच्छा लगता है, मेरे को लगता है कि अच्छा वीडियो बन सकता है, मैं बना दूंगा उनके बारे में, कोई टेंशन नहीं है भाई, टेंशन ना लो, ऐसे वीडियोज आते रहेंगे अभी, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करो, लेकिन भाई मेरा थोड़ा सा तो फेवर करो, अगर मैं इतना कुछ कर सकता हूँ तो इतना तो कर ही सकता हूँ, एक क्लिक का भाई बात है। यहाँ पे ऐसे क्लिक कर दो भाई, सब्सक्राइब कर दो, तुम्हें भी अच्छा लगेगा, मेरे को भी अच्छा लगेगा भाई, मेरे को भी लगा अच्छा बॉन्डिंग हो रहा है तुम्हारे बी-, मेरे बीच में, एक प्यारा सोशल रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा हो रहा है तुम्हारे मेरे बीच, मेरे को यही लगेगा भाई, ठीक है। और चलो भाई तुम लोगों के साथ मिलते हैं अगले एक तग-, तगड़े वीडियो में भाई, तगड़े ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे और तगड़ा बात होगा भाई, ठीक है। तब तक के लिए चलो भाई।